पंडित जी, मेरी पत्नी की कुंड़ी देखकर बताईए कि मेरे बिजनस का भविश्य क्या है आपके बिजनस का भविश्य बताने के लिए आपकी कुंड़ी लेखनी होगी ना अरे जिसके भी कुंड़ी अच्छी होगी ना उससे शादी कर लोगा आपके शादी आप किसी सभी कर लेकिन साला मैं ही रहूँगा पीके साले कितना बुद्दे शाली और भागे शाली परिवार है या अजी देखे ना शानी जोनी की तरा धना धन चल रहा है कुल्ड़ें की सारे ग्रा इंडिया के 20-20 टीम की तरह काल रहे ग्रहों का क्रिकेट से क्या संभने ही मेरी समझ मैं आया हमें क्रिकेट अच्छी तरीके से समझ में आता है जब कि शास्त्र समझ में नहीं आते इसलिए पंडी जी हमें इस तरीके से समझ आ रहा है कुछ नगुछ फैसला करने के लिए चार्सो फ्लैट्स बनवाने के लिए आपको साइट और एडवांस देकर दो साल पूरे हो गये जहत्वी बनाए बिना काम अधूरा छोड़ दिया आपने आपको बताया था न उस भवानी यादव को खाली करवाने के बादी काम पूरा होगा यह कैसा न्या है मेरी जेगे को उसके जरी आप इने कपचा करवाया और एक्स्टा अमांट वसुलने को सोच रहे हैं एक पैसा भी नहीं दूंगा मैं पेपर में एड़ दूंगा कि जो भी उस भवानी से उस जेगे को खाली करवाएगा उसी को कॉंटेक्ट दूंगा अभी पंडी जी मुझे बता रहे थ क्या अगर मैंने जूड बोला तो मैं फिर बोल रहा हूं सुनिये सभी आपका अनुगूल हैं चजमान आपको मा देना हो तो दस्वे आपको आना होगा इंपॉसिबल तुमको जो भी चाहिए जी जाजी दे देंगे आ क्या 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 ए यहां पर भवानी कोन है अंदे हो क् मैं हूँ तुम फॉरण ये साइड खाली करके ये सिटी खाली करके ये स्टेट खाली करके निकल जाओ इसी में तुम्हारी भलाई है नहीं गया तो पानी तक नहीं मांगोगे मुझ पे हाथ उठाने से पहले मेरा बॉस कौन ही यह जानना चाहिए था लगता है पंडित ने इसी दस्मेगरा की बाद केता है माना तौनवगो माना तौनवगो इसन्य दस्दटन दस्दटन भॉस हुआ हैं मुआ हैं के दुट। हुड कि पिर्फ बुट रखो है क minds कि पिर्फ पुरान झाली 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 झाला किती ет काली चलaug किला और लाली भी संसारी फुली तुर नाई वॉली से इव्डािश कर रचिता ऩौ और जो parse फिंड़ागी उनी प्तार्टर कर फाष्करान हिं करेंगे हो यह बावानी को मारने वाला हो ही है कॉन वो कालिया ओ वो तो उसका फ्रेंड है उसके बगल वाला जाए बारी का नहीं तेरा स्क्रोडिल है वो तो इतना दुबला पथला है उसने भावारी को मारा वो देखने में क्लास है और मारने लगे थे एकदम मास है तो तुम हो इस सरके के गुंडो को मारने वाले मर्दla लगे ये छोटी कंप्रिया तो मेरी चुंगलिया के बराबर है मेरे साथ आ जाओ मुँ मांगे पैसे साथ साथ आयाशी तुम्हारी जिन्दगी बदल के रख दूंगा आज तक जीके की दारू पी थे ना उन्हें एक लफ्स बोल के आता तुम तो मुझे और भी अच्छे ने ने कंस्ट्रक्शन लाइन में आकर मेरे ही कॉंटेट्स को हरपना चाहते हो तुम वह गुंडा जो आज तक तुम्हारे पीछे खड़ा रहता था वह गुंडा अब वेले पीछे गड़ा है अब उस दिवार को क्या घूर रहा है इधर गुमर मेरी तरफ देख फूट फ तुम जी के कंस्ट्रक्शन लाइन मैनेजिंग डिरेक्टर गौर अफ खन्ना तुम एमडी हो कुरसी पर बैठा तो एमडी फाइट करता हूं तो रावडी कुल मिला कर तेरा बाफ अगर सर फिर गया तो फार के रख दूँगा चालेंगे आइस्क्रीम कोल्ड रिंग चॉकलेट लसी अपनी आवकार्ट पर आगे एए जीके विजने से मेरा मुकाबला करना भवानी को मारने जैसा आसान काम नहीं है इस देश की नंबर वन कंस्ट्रक्शन कंपनी का मालिक हो मैं इसिलिए तुछ से पंगालिया है नंबर तीन को मारने से तीन बन जाओंगा दो को मारने से दो बन जांगा नंबर वन को मार दिया तो वन बन जांगा दगर मझे गुस्ता आ creation contact ऐसा बेवकूफ दुनिया में कोई नहीं ये फर्स्ट एडवांस, फॉरन कंस्रक्शन शुरू कीजिए नो कैश, अनली चेक, बैलन्स भी चेक से दीजिए आज पहली बार रियल इस्टेट के बिजनेस में एक डमदार मर्क को देखा है आज से मैं अपने सारे कॉंटेक्ट साफी को दूँगा थैंक्यू, थैंक्यू वेरी मच्च सर, हमें फॉरन काम शुरू करना होगा कल संडे है न, इसलिए आज शाम कोई स्टाफ मीटिंग अरेंज करता हूँ यह क्या है, मैं सेरियसली बात कर रहा हूँ और यह तो यूही हसते हुए चले गए इस हसी का मतलब जानते हैं? नहीं जानता देखो गांधी, कल संडे है तो आज साटेडे है साटेडे को स्टाफ की मीटिंग नहीं रखा करते, फ्रेंज के साथ पार्टी और डिस्कोव यह इंटर्व्यू बहुत टफ है क्या, सैलरी भी बहुत ज्यादा है, रहने के लिए फ्लैट भी देंगे फ्लैए ऐसे पीक अप करने के लिए गाड़ी है किसी पिक अप करने से लॉकही मिलेगी, एमडी साब के ड्राइवर को हाँ ड्राइवर को ही, वो एमडी साब के बहुते लिए क्लोस फ्रेंड है सिर्फ यही नहीं वो जो भी काम करते हैं उसे बता कर ही करते हैं इंटर्वियू में जो क्वेशन पुछेंगे वो भी वो जानता है मतलब पूछने से वो बताएगा पूछने से नहीं बताएगा पांसल देने से जरूर बताएगा कि अब मैं आपको बताता हूँ वो फर्स क्वेशिन जो मेरे बॉस पुछेंगे आपका नाम क्या है स्टुपीड सॉरे मिस देखा नहीं जान बुच का धक्का देते हो उपर से जुट भी बोलते हो कम से कम मेरी उमर का लियाज करओ बेटी यही तर प्रॉबल्लम है आप जेसे उमर वाले ही डेंजर होते हैं सारी बोल दिया फिर भी डाटती है बलाई का जमाना ऑँ है वहाँ सामने जाके बैठ सकते हैं ना यहां आया हूँ इसलिए यहां पर बैठा हूँ बेटी कमाले भाई यह भी कोई जुरू ही क्या इंटर्व्यू के लिए कितने लोग आएं 12 लड़की आई हैं बॉस सब को एक साद बुलाओ गुद मॉर्निंग सर मुझे सेकरेटरी के लिए MBA पास लड़की चाहिए ऐसा एड दिया था आप सब में वो क्वालिफिकेशन है ना इसलिए क्वालिफिकेशन से नहीं क्यारेक्टर से सेकरेटरी को सिलेक करना चाहता हूँ सुनेल जी कमला लक्ष्मी वीना पल्लवी जोती जोचना माधुरी तुम सातो लड़किया पांच सो रुपया देकर पचास हजार के नौकरी आसिल करना चाहती थी नौकरी मिलने से पहले यह हाल है तो कल नौकरी मिलने के बाद किसी ने पांच लाग दिया तो पचास करोड का टेंडर भी लिक आउट कर देंगी न तो के आप कोई भी काला धंदा किये बीने यह बिजनेस रन कर रहे हैं गलत रास्तों से तरक्की करने वालों से और बहुत ज़्यादा बात करने वालों से मुझे चिड़ है यूगन गो कमउन गल्स पासर में हाँ जॉब नहीं मिला तो क्या हुआ पनासर देने से कही और जॉब मिल जाएगा अलो मैडम मैडम एक मिल रुकिए तरह एक मिलिट हाँ यह रहे आप सबके पांसो रुपए लीजियर जाएए नेक्स्ट स्टेला मेरी सिंधू कॉर्परेट ऑफिस में अगर काम करना है तो मेल फीमेल सब मिलकर दोस्तों की तरह रहना होगा सारे मर्द मेरी खूबसूरती के पीछे पड़े समझने वाली लड़कियां ब्यूटी कॉंशियस के सिवा ड्यूटी कॉंशियस नहीं होती इसलिए ब्राइड माइंडेड मॉडन लड़कियों की तेरह सोचना सीखो तरक्य करोगी सारी सार जिंदगी में फिर गभी इस लफ्सको इस्तमाल करने का मौका नहीं आना चाहिए सर इतने सत्य से पेश आने वाले बॉस के साथ मैं काम नहीं कर सकती बॉस तो फ्रेंडली होने चाहिए सेटरड़ नाइट पॉब मैं मिलो फ्रेंड्शिप करूंगा आफिस में खाल उधर दूंगा चलती हूं बहुस आप जैसा होना चाहिए सर हैंसम डाइनमिक लेकिन सेकरेटरी तुम्हारे जैसे नहीं होनी चाहिए तारीफ करने वाले मुझे पसंद नहीं तो आप क्या करे यह करीजे . का आछी का मतलब है ? औ Beim रचियों के दिवानों को देखा है फील्म के दिवानों को देखा है दिखा है यस सर, ही सलाइफ, सुनिर, जा कर देखा, प्लीज मुदद कीजिस सर। वैसे ही आपके क्या लगते हैं? कुछ भी नहीं लगते हैं, आपके ये कुछ भी नहीं लगते हैं, फिर भी आप इतनी तकलीफ उठा रही हैं? रास्ते में खोन से लत्पत पड़े आदमी को बचाने के लिए खोन के रिष्टे की कोई जरूरत नहीं है, नाक पर मच्चर भी बेढ़ जाए, तो उसे हटाने की फुरसत नहीं है किसी को इस सिटी में, और आप एक अंजान आदमी के लिए इतना कुछ कर रही हैं, आपकी इ लोग देख लेंगे, हाँ, सुनिये, सुनिये सर, आप एक मिनिट के लिए लॉबी में आएंगे, ओके, आपका विसिटिंग कार दीची, विसिटिंग, ओके, पेशन के कौन लगते हैं, वो सड़ा कार, बेहनों ही है, सर के बेहन के पती, ओक एक मिनिट, अगर कोई रिष्टेदार ना हो, तो पुलिस के आने तक वेट करना पड़ता, इसलिए ऐसा कहना पड़ा, ठीक है, चलो, इस पर साइन कर दीजे, बैतर होगा भाईया कि आप कोई और नाम लिख दे, तेरा ये नाम लिखा है, एड़िशन फीर हजार रुपर जमा कीजे, अगर आप बुरा नाम आने, तो हजार रुपर उधार देंगे, कल वापस कर दूगी, तुम्हारे पास गाड़ी नहीं है, कोई आईडी नहीं है, परस में हजार रुपर भी नहीं है, आधी रात को क्या सोचके उसे बचाने निकल पड़ी, ये तीनों जिसके पास हूँ, ऐसे किसी की रहा देख रही थी, किसमत से आप मिल गए, क्या किसमत है मेरी, डॉक्टर साब, मेरे भाईया किस अले साब का आप क्या हाल है, घबनाने की जरुरत नहीं, पहले सा भी बहतर है, आपने कोई मामुली मदद नहीं की है, आप ये और हेल्प करना चाहता हूँ, इ इस तुर्भा आनात आश्रम के होस्टल में, पैदा होते ही मा चल बसी, पिता जी मुझे छोड़कर कहें गुम हो गए, ओ, सारी, पढ़ाई कहां तक होई है, अ, MBA, Central University, अच्छे जॉब के लिए ट्राइ कर रही हूँ, और आप, आप बहुस जी के कंस्रेक्शन लाइन के MD ह और मैं, ड्राइवर कम फ्रेंट, बहुत बहुत शक्रिया, जे लो, मेरा विस्टिंग कार्ड, कल ओफिस में दस बज़े आ जाना, हजार रुपे लाना मत भूलना, ज़रूर लियाओंगी सर, इतना कमाता है फिर भी हजार रुपे वापस मांग रहा है, लगता है बहुत ही कंजूस है, इतना कमाता है फिर भी कंजूस हजार रुपे मांग रहा है, ऐसा मत सोचो, मेरी कमाई की पाई-पाई में मेरा खून पसीना है, इसलिए हो मेरे लिए एहम है, कल दस बज़ों आफिस आ जाना, ओके? कितना हूँ? नहीं जा सुटा है, यह लगता है अनुराधा जी, यह बात रूम है, वो बॉस रूम आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, क्यों हॉस्पिटल में भृती कराओगी? मेरा यह मतलब नहीं था मतलब जो भी था आपका, चलिए बॉस सुबह से आपका इंदजार कर रहे हैं, आईए अहा, अनुराधा, कम-कम, गांधी साथ रात को मिली थी यह लीजे आपके हजार रुपए है, ओ, ले आई, दवागा कितना हुआ? 600 ओके, 600 समझ लूँगा अपने साले को दे दिया, ओके? मैं चलती हूं सर वान मिनिट फर्स मिटिंग में ही बहुत इंप्रेस हो गया था, रात भर तुम्हारे ही बारे में सोच रहा था दिखने में तो जेंटलमेन लगता है, अंदर से लुच्चा ही निकला ये लिफाफा खोल के बढ़लो, मेरे प्रपोसल को येस या नो बोलो मैं घर जाके पढ़लूँगी सर मेरे टाइम वेस्ट मत करो, जो भी फैसला है अभी सुना दो टाइम वेस्ट, इसमें भी इतना इगो, मुझ में जो इगो है उसके वज़े से आज तक किसी से कुछ नहीं मांगा मैंने, पहली बार तुमसे कुछ मांग रहा हूं काफी तेज है मतलब हां कर दी मैं आपके सेकरेटरी? तुम्हारा अपॉंटमेंट लेटी आइक कांट बलेव दिस 50,000 सालरी कंपनी का फ्लाट, ओफिस कार, 24 आवर्स जॉब ये मूबाइल फोन बील कंपनी भरी इसका मतलब येने की 24 आवर्स परसनल काल करती रोग कंपनी फिर्स जॉब कंपनी आपके सेकरेड़ प्रफिस काज़ मैं आपके सेकरेड़ तुम्हारा इसका मतलब ये चाहँ आपके सेकरेड़ तिए हम गजाए है नहीं हाग अचानग गज्ट आपके पास इद्यों मंत्री ने भेजा है याद आई उन्हें बताया था आप आये कि क्या लगते अए वुड्बी मतलब है I mean, मैं उनका होने वाला दमाद हूँ, वो और मेरे डैडी लंगोटिया यारत हूँ Okay, okay, can I? Sit on, please. Yeah, hello. आपका नाम? Nagarjun Sagar. वो तो डैम है? नहीं, मेरा नाम है. अरे, ये कैसा नाम है? Nagarjun Sagar. चैसा विषाल डैम बनाने की खुवाहिश थी मेरे डैडी की, लेकिन वो अपनी खुवाहिश को अधूरा छोड़कर चले गए. उनका एक्सिडेंट हो अधा क्या? बिल्कुल नहीं, वो तो तीर थी हात्रा में ही निकल लिये. Sorry Mr. Sagar, खुल it, खुल it. मुझे जरूरी काम से जाना है, बाद में मिलते हैं. जुत्तों का है, डो-तिन फिट बढ़ाई हैं. Marvellous sir, marvellous. Sir, मैंने कुछ प्लान मनाए हैं, उन्हें जरह देख लीजिए. Sagar, I have something. No, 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 sir. It's a very different plan, sir. आप देखेंगे, तो हैरान हो जाएंगे. See sir, this is very typical plan, sir. Sir, sir, अपने शहर में चोरों का डर बहुत है न, sir. इसलिए इस प्लान में हमने ऐसा किया है कि इस बातरूम से बगल वाले के बैडरूम तक और उसके बैडरूम से लेकर उसके आगले वाले बातरूम तक कनेक्सेट कर दिया है, sir. अगर चोर घुज भी आए, तो आसानी से भाग सके. कैसा लगा, sir? Very smart. It's my pleasure. देखो, मुझे कुछ ज़रूरी काम से जाना है. अनू, हमें साइट पर जाके इंजिनियर से मिलना है न? वो चार बज़े है, sir. Oh, beautiful. Good. याने हम चार घंटे तक बात कर सकते हैं. मैंने देख लिया, sir. क्या देखा? आप उंगली कर रहे थे. अनू, हमारी बैंक मैनेजर के साथ मीटिंग थी न? वो कल के लिए पोस्पन्ट हुई है, sir. Oh, excellent. याने हम पूरे नौ घंटे तक बात कर सकते हैं. फिर से किया, sir. I see. No, I saw. अब, तुम इतनी भोली वाली क्यों हो, no? समझ की, sir. Sorry. हा, sir. मेरी समझ में एक बात आ गई, sir. जिंदगी में कर ऊपर आना है, तो बीच-बीच में पिये को उंगली करते रहो. उंगली करते रहो. Very good. Keep it up. सागर, मुझे जरा बाहर जाना है. आप गुसा मत हो यह, sir. Sir, आज के लिए आखरी डाउट है. इतना बड़ा ओफिस बनाया है, इतनी सारी घडिया है, लेकिन एक भी घड़ी साही टाइम क्यों नहीं दिखा रही है? एई, जरा भी अकल है तुम्में. इतनी उम्र हो गई है, समझ में नहीं आता? खाना खाते हो या घास खाते हो, मैं इतना बोल रहा हूं समझ में नहीं आ रहा क्या? कितनी बार समझाना पड़ेगा? क्या के घास काटने आते हो? इडियेट! आधरे मैरे पूरी सरिवह इतने सारी गालिया मुझे किसी नहीं थी Mr. Gandhi I'm sorry मैंने आपको सच में नी डाटा यूही मजाक में मैं भी सच्ची में नहीं ह ही रोय यूही मजाक में मैं भी सच्ची में डिया मजाक में Mr. Gandhi Mr. Gandhi जी के सब ऐसे क्यों रहते तुम्हें तो निकाल नहीं सके तुम यहीं रहो मैं खुछ जाता हूँ यहीं मतलब है प्रेकर मत खीजी मैं ही चाहता हूँ कि भाईया यह बिल्डिंग इंकम्प्लीट होकर इतनी सुन्दर लग रही है तो फुली कम्प्लीट हो जाएगी तो आपने तरह सुन्दर लगेंगे ज्यादा हो रहा है गांदी साब मैं घर पर मिलूंगा ओके साथ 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 आप इस वक्त यहां अनुजी बहुत से मिलना है बहुत से इस वक्त आप से बात नहीं करेंगे मुझे उनसे फॉरण बात करनी है वरना मैं सोने ही पाऊंगी आप एक काम कीजिए सुबह उनको फोन कीजिए और दुपह को सो जाईए सुनील आईए सुब है हजा सुब मुझे आप से इक बात करनी थी इसर के तुमसे मिला उससे हाथ मिला के मुझे धोका देने को कहा उससे तुम्हें रुपए भी ओफर किये न अहां सर लेकिन ऐसे चीप ट्रिक्स मेरे साथ मत करना तुमने भी उसे वार्निंग दे दी ना इतना सही सही आपको कैसे मालूम सर आज कल उससर के काम है उसके करेक्टर से में अच्छे तरह वाकिफ हूं यह अमेसिंग सर तुम इतनी बोली-बाली क्यूं हो इसका मतलब यही है न भया नहीं मुझे तुम पर पूरा यकीन है आनू नहीं तो ऑफिस में जोग कोई नहीं जानते ऐसे सीक्रेट पासवड्स में तुम्हें क्यू बताता है यहीं मतलब है समझ गय है तुम घलती नहीं कर सकते घलती कै मुझे फोन कीजिए मैं आपका काम कर दूँगा फिर से महरा का फोन आए तो मुझे मत देना सर बिजनिस में अपना पन बात में होना चाहिए काम में हर्गेज नहीं क्या हुआ थोड़ी सर्दी है सर अरे तुम्हें तो बुखार भी है किरन फॉर्न आफिस में आजाओ सजरी कर रहे हो किसी को सौंप के आजाओ हाई हाई क्या वह तुम्हें मुझे नहीं मेरी सेक्रेटरी को सिटी में वेदर चेंज हुआ ना जुकाम हुआ है सुबह से छीक रही है थुड़ा बुखार भी है तुम चेक करो 102 लगता है वारेल फिवर है एक दिन अराम करो बस ठीक हो जाएगा सुनिल तुम इसको घर पर छोड़ के आजए सुनिल तुम इसको घर पर छोड़के आज आईए सुनिल मैं कल छुटी ले लूँगी आज बहुत काम है डॉक्टर वो है या तुम यह बात निया सो काम मुझे काम इंपोर्टन नहीं है तुमारी हेल्थ इंपोर्टन है जाओ देखो बहुत बार बार लीव नहीं देते जब देते हैं तब ले लेना चलो थैंक यू सर्व गौरफ तुम ग्रेट आदम हो यार एक सेक्रेटरी की तबेत क्या खराब हो गई इतना ख्याल रखते हो उससे एक दिन की छुट्टी दूंगा तो कल से और फूर्ती से काम करेगी अगर छुट्टी नहीं दी तो अनु तो सफर होगी साथ में काम भी सफर होगा तू कह रहा है कि वाइरल हो सकता है अगर बाकी स्ताफ में फैल गया तो ओफि अगर अच्छी नौकरी मिलेगी तो हमारे किसंजी यचा तुम्हें अच्छा पती मिलेगा जो तुम्हें जी जान से प्यार करेगा माबाप नहीं इस बाद से दुखी हो ना वह दुख भी वह दूर करेगा बेटे लक्रमार के दुख करेगा कि कुछ में सबबते नाख करके हैं हमारी से रखानन कैसी बॉजब रोग्ते इम वेले वोद टोकी दोकर यह पूजघ्या है इस थतम परही कर बैंद से लगता ही कि के पोस्ट चोड़कर ड्राइवर की पोस्ट है नहीं सर ड्राइवर की पोस्ट मतलब फ्रेंशिप एन्यवे कॉंग्राचुलेशन क्यूं लाइफ में पहली बार बॉस ने कहा कि अन्नु के बगार काम चलाना बहुत ही मुश्किल है बॉस की तारीफ तो आसकर के बढ़ावर ह बॉस दबाना है तो आनु जानती है आज से इस ओफिस में सब अपने अपने नेट खुद ओपन करेंगे सब अपना माउस खुद दबाईगे तुम्हारा काम है मुझे फॉलो करना सब से तुम्हें फॉलो써 कराना नहीं गो गो फिर ऐसा नहीं होगा सर। अपने नेर खुद अपन करना सीखो अपने माउस रबाना सीखो मैं क्यों बदनाम हो जाऊं। वस अनु का मूट कराब क्यों आपने उसे डाटा किया। मैं तो क्या रेड कारपेट बिचले उसे डिसको में ले जाना चाहिए था। अरे बाप रे कल आप ही तो कहा था कि इसके मेंगर आफिस में हमारा काम नहीं होता ये बात हमें पता होनी चाहिए अगर वो जान गई तो सर पर चड़ बैठेगी बच्पन से तू मेरे साथ है फिर भी बिजनेस नहीं सीख पाया वा भाया वा कल मैंने आपको अंजाने में भ है है तो ने वहाँ पर रुको अपना चेहरा दिखाओ तुम बंगुला हो ना यहां कैसे आना हुआ मैंने अपने अपने हाथों से अपनी जिंदगी बरबात कर ली पता नहीं कब तक मैं जिंदा रहूंगा मारनी से पहले ही एक बार अपनी बेटी को देखना चाहता है। बाद में मौक़ मिले हैं ना मिले। तुम अपनी बेटी से मिल혼 यही मैं हर रोज भगवान से प्राउर्फना करता हूं। तुम आज अगर उसे मिलोगे तो अपनी अव्लाथी कामियाभी को देख कर, तुम्हें अपने किये पर बहुत पस्तावा होगा जानते हो जी के कंस्ट्रक्शन कंपणी में सेक्रेट्री ए महीने का पचास हजार पकार पार रही है वो उसे पाल पोस कर बढ़ा करने वाले इस आश्रम को अपनी पूरी तनख़ा डोनेट करती है लड़कियों में नगीना है तुम्हारी बेटी जाए एक बार में अपकी बेटी से मिल सकता हूँ वो बेटी तो तुम्हारी है, मगर उसमें तुम्हारे संसकार नहीं है तुम्हें उसका नाम अपनी मा के नाम पर रखा है इसलिए वो तुम्हें मा की तरह ही प्यार करेगी जाओ You better change that अने तुम्हारे पिताजी आ रहे है मेरे पिताजी? कोई गंगुलाल है, और्फन स्कूल वालों नहीं उन्हें आ भेजाए मेरे पिताजी यह कहां है वो, वहाँ कैबिन में तुम्हारा इंतजार कर रहे है मेरी अन्नू नहीं आई बेटी पिताजी तुम मेरी अन्नू है, बेटी हाँ, पिताजी अपनी ही बेटी को मजह अपना परिच्छ देना पड़ रहा है मुझे अनात मना कर क्यों चले गए थे पिताजी आज तक कहां थे आँ आज तक मुझे देखने के लिए क्यों नहीं आए प Mama जब तक आध बैरों में ताकत थे की कि तब तक ऑखों को सिवाय रोप्यों के कुछ नहीं दिखा दिया कुक्थ नहीं नहीं ताकत नहीं है मुझे खारने के लिए भी कुछ ना कि मेरी मां कैसे दिखती थी कि साक्षान लक्ष्मी जैसी थी वो बहुत सुन्दर थे बैटी बुरा मत मारना बैटी मुझे बहुत भूग लगी है ते ने सब कुछ नहीं खा ये लिजी पिता जी ये रुपे ले जाकर पेड़ भर के खा लिजी पेड़ भर के खाने के बाद अगर मेरी याद आए तब आई एक लड़की को जब पिता की जरूरत होती है तब आप मेरे साथ नहीं थे अब बाकी की जिंदगी में अब मुझे पिता की जरूरत नहीं है मुझे तुमारी जरूरत है बेटी आपको जरूरत है एटी एम सेंटर की बेटी की नहीं बेटी हुई है सुनते ही आप मुझे खुद छोड़कर चले गए कभी बीटी पैदा हुई नहीं सोच कर अब आप चले क्यों नहीं चाहिए? कि अब आप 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 दिन के वक्त आसमान में तारे नजर नहीं आ रहे हैं पर तुम्हारी आखों में आशु नजर आ रहे हैं सुरी सर्फ मैं थोड़ा अपसेट होगी थी आसमान को देखने से दुख कम नहीं होगा दुख दूर करने के लिए मैं कुछ कर सकता हूँ कोई बात नहीं सर्फ अब मैं ठीक हूँ मैं काम पर वापस जा रही हूँ सिर्फ तुम्हारे काम से वास्ता रखने माला बॉस नहीं हूँ मैं तुम्हारी खुशी और गम दोनों से वास्ता रखता हूँ तुम्हारा बॉस ही नहीं एक दोस्त भी हूँ लेकिन तुम्हें अच्छी सेक्रेटरी नहीं हो मलेशिया के लिए सिर्फ मेरी टिकेट क्यों बुक की तुमने अब आप नहीं बताया था अरे तु क्या मलेशिया हो या इंडिया हो मेरी देखमाल के जिम्मेदारी तुम्हारी है सेक्रेटरी याने बॉस का साया जहां भी जाओंगा फॉलो करना है कम आन फॉलो मी बॉस आने चे टिया मैंूट कैस्व और ऋम्मेदारी तुम्हारी अईूलो य हॉलो य ह लाक रखरे वलो जिम्मेदारी का बॉलोग य Wee duh ले ईखरे ले खरे आने बुलोंट पॉलोवग है сятुमो अच्छों एैक में समुमाइब दे अट अच्छे ना क्या वह बुचा ऊटकर्ग करते हुए हाँ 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 तू अच्छा जोग करते हो अरे गांदी साब मेरे गाड़ी की चाविग अरे पुर्ण्फ पेंटा है थूरी का माल है यार दिनको भीक मांगता है रात को दुकान से चौरी करके निकलता है तूम्हें उसे क्या करना है नहीं शकल से तो बिल्कुल तो सब ऐसे भोले भाले दिखते हैं मैं चोर हूँ ऐसा माथे पर लटका के थोड़े ही न घूमते हैं कुछ भी हो यह तो पक्का बिजनेसमेन लगता है यह राइक बिजनेस ही है लड़कियों को स्टार होटो में बेजने का प्रोकर बिजनेस तुम्हें उससे क्या लेना दे वह कैसे टिप्स वहीर इस मिस्टर जी के अभी अभी मलेशिया गए हैं कहकर गए है कि आप आए तो आपको दो टीप्स दे दूँ सुनी एट्लांटिक्स अगर नागर जुन सागर अब यह देखिए यह मैं हूँ यह मेरी बीबी यह मेरा बेटा अब मैं अपने बेटे के स मेरी बीवी के साथ खेलता है। मैं खोड आश्ट अपने बीवी के साथ नहीं खेलता है। आप बुरा मत मानें सरृ है। तेरी तो.. मैं जी के साव आएंगे तब आजँगा। तो आपने खड़ा की। निकल। जलबार। अब शेडिया में नहीं आएगा। हाँ हालो एक्स्क्यूज मी सुचे ये हमारी सीट है एकड़ा मैं पहले आकर या पर कर्चिफ रखा न या मारी सीट है कर्चिफ आपना बोर्डिंग पास दिखाए बाबा कंडेक्टर ने पहले से देख के बेजाना कंडेक्टर सुनिए ये मुंसिबल बस निये एर बस है मेरी सीट पर बैठने का है आज सीट खाली छे त्या बेसी जाओ ये लोको तो मेरी सीट के पीछे पड़ गए Excuse me Happy birthday to you Ladies and gentlemen, welcome to flight number one nine eight to Kuala Lumpur, please fasten seatbelts Sir, please fasten your seatbelt Why? ये लिक्टि क्या कह रहे है मेरे को बताया है बेल्ट बानने को कह रही है बेल्ट बान का यह हो लिक्टि घर साही बान का यह है अरे यार Camden crew please return to your seats for take off thank you भाई भाई मोटा भाई मीचे देखो ना लोग चीटी की तरह कितना छोटा देखाई दे रहा है वो चीटी है फ्लाइट अभी तक उड़ी नहीं है फ्लाइट में चड़ने के लिए किसमत होनी चाहिए नहीं वैसे फ्लाइट से उतरने के लिए भी तमारा comedy sense कुछ ज़्यादा ही है आपको common sense थोड़ा कम है मेरा मोटा भाई घर छोड़कर वाग गया था उसका फोन आया था कि वो मलेशिया में सेटल हो गया उसने बुलाया है मैं जे की वाट जानते है सर मैं और मेरे मोटे भाई की शकल एक्टम एक चैसी है हम दोरह जुणवाया है क्यों डर गये क्या नई अब है जिसे किसी से डर नहीं लगता ओओ सूचे सर हिलकर रहा है जाके पता लगाता हूं क्या हुआ भाई टायर पंक्चर हो गया है सुझ का ओचो भाई हम लोग कोई रोड पे थोड़ी जा रहा है तायर कैसे पंचर होगा अप नहीं जानते आकाश में जो गिद घुमते रहते हैं न उसका एक अंडा अकर टायर को टक्रा गया टायर पंक्चर हो गया कोई फरक नहीं परता सर हम लोग आकाश में है ना पर मलेशया में तो इसे टायर पर उतरना है ना प्लेन लैंड होते ही खलास अब है कर दो कर दो बाव कर दो कर दो चैसे! किसना जैसे! Come on, any? किसी से भी नहीं डरने वाला अब है मैं जारा गया काम से अनू, मैं रिटेंटेंटेकस कनफर्म करकर आपे तो, इस नोट डाउद नी प्रोग्राम फार कमिंग भी, बहुत से वरी स्ट्रिक्ट, अभी आट बच्क है, देस बचे के लिख के साथ अनू, मैं ठीक हो, तुम कैसे हो, पाइन। अनू, राधा, परसनल सेक्रेटर, हाँ, इंट्रोड़क्शन भी हो गया और मेरे लिए इंस्ट्रक्शन भी मिल गया है, सारी अंकल, नो, इस ओके, आपके बॉस के लिए आपके इंस्ट्रक्शन के मुताबिक है, अरेज्वेंट करेगा मैडम, चलो, कोई नही गारी खानी द और क्या ख़बर है, तुम्हारा कंस्ट्रक्शन बिजनस कैसा चल रहा है, पिछले साल से इस साल 100% ग्रोथ है, रियल इस्टेट का तो सबर्दस मार्केट है, सही टाइम में मैं दूसरे चेहरों में बिजनस पहला रहा है, देखा, ये दोनों एक दूसरे से जब भी मिलते ह इसे बिजनस की बारे में ही बात करते है, एक दूसरे का हाल चल अभी तक नहीं पूछा है, घर तो एकदम बढ़िया बनाया अंकल ने, उन्होंने कहां बनवाया है, जब देखो बिजनस चीप और रुपयों का हिसाब, इस घर का एक एक कोना मेरा बनाया हुआ है, अपनी पसंद से, इतने बड़े घर में आप दोनों ही रहते हैं, अनू, सिर्फ यह दोनों ही नहीं, इनके बीच जो प्यार है वो भी यहीं रहता है, उस प्यार के लिए यह घर भी छोटा है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके एक्स्टेंड करते जा रहे हैं, प्यार करते हैं, यह लिए। जाँ जाँ, प्योगाँ रहे हैं, एक रहे हैं, जाँ है। कुक तू जस्ट वान या फॉर्मुलेटी के लिए भी मुझसे नहीं पुछ रहा है ओपर से इतनी प्यास लगी है अनु तुम्हें कुछ चाहिए तो लेलो कुछ नहीं चाहिए सा अरे अभाई के बड़े भाई क्या है अरी कैसे आद्मी हो तुम्हारा चोटा भाई इंडिया से आकर तुम्हें ढूंड रहा है और तुम्हार करें खाड़े खा रहे हो मैं वहीं हूं सर चोटा भाई आप जो किसी से नहीं रखता मेरे मोटे भाई की कबने मेरे को भूख लग रही थी तो मैं कुछ खाने लग गया था अरे अरे सॉरी लेडिस के साथ शॉपिंग करने आ हैं टाइम बेस्ट है सेक्रेटरी के लिए बढ़िया गिफ्ट खरीद नहीं है हैंटेस्टिक कैसा बास होता में इंडिया में इतना अच्छा बॉस नहीं मिलता अच्छा एक कोक तो पिलाया नहीं और गिफ्ट की बात कर रहा है अनू जाके शॉपिंग कर लो अच्छी रख लो सेवन थाजन फाइवंडर रिंगेट्स यानि हमारी करन्सी में एक लाख जाओ जो चाहें खरीदो साथ शॉपिंग करने भेज रहे हैं कि शॉप खरीदने भ रखने चाहिए जाओ आराम से पीना भाई त्यारी लड़की है आई विल हेल्प हर कर दो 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 कि शॉपिंग कर सकी तस मिनिट में एक लाख रुपए खरिच नहीं कर सकी तुम बेका रहे हैं बड़े खरुस बाउस हैं भाई आप kind Acesta के लिए अरुपए तो दिये साथ में टाइम लेमिंट मीरपी आप से निपड़ना तो वेरी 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 डिफीकल्त क्या है छान्य वेरी वेरी डिफीकल् sem बे एक लाग लग गेने लिए है मैं एक लगे दोलाग का इसलिट ईला पसंद है थेंक यू इसर्व माइ प्लेशर बाई मेरी एक बास हमझ में नहीं आई भाई गिफ्ट आपने खरीद कर रखा हुआ था फिर भी खरीदने के लिए कहा मेरा सिक्सेंस कह रहा था कि यह नहीं खरीद पाएगी आपका six cents इतना correctly बताता है भाई अपने six cents से पूछका है मुझे बताइये ने कि मेरा मोटा भाई का है हाँ क्यों नहीं तुम्हारे भाई ने फोटो भीज़ो आया लेकिन address नहीं दिया है मलेशया आने को कहा लेकिन receive करने नहीं आया है कहीं कुछ गडबन नहीं लग रही अच्छे वो कैसे एक नंबर का चोर उसके तरफ से पैसे नहीं मिलेंगे दर दर के ठोकरे मिलेंगी मेरा six cents कहे रहा है अब भगवान ही तुम्हें बचाएगा यह क्या है आंटी आपका और अंकल का नाम इस पत्ते पर लिखा है यह यहां का रिवाज है जिन्दगी भर साथ रहने के लिए भगवान से मन्नत मांगते है तुम्हें और भी जगह दिखानी है हुम दोनों को भी हमेशा एक साथ रखना भगवान को रख अनुराद हाँ अनु दिल में छुपे प्यार को भगवान से पहले प्यार करने वाले को बताना चाहिए आंटी प्यार करने वाले शर्माते नहीं है और प्यार का इजहार करने में डरना भी नहीं वो तो हमेशा बिजनस में बीजी रहता है शायद इसलिए तुम्हारे प्यार को समझ नहीं पाया यहां तुम दोनों को थोड़ी सी प्रवेसी मिल सकती है इसलिए उससे कहना आज तुम्हें बाहर ले जाए और अपनी शादी की बात करना कैसे बोलो आउंटी मैं जितना भी चाहूं कभी-कभी मुझे खयाल आता है उनके पास पैसो के लिए नौकरी करने वाली मैं उनकी जिंदगी का हिस्सा कैसे बन सकती हूं वैसे भी मैं एक अनात हूं आसमान की उचाय में रहने वाले वो मेरे लिए कैसे जुक सकते हैं देखो आएंदा कभी खुद को अनात मत कहना तुम मेरी बेटी जैसी हो तुम्हारी शादी मैं करवाओंगी ये लो ये साड़ी पहन कर जाओ उसकी नजर में सेक्रेटरी जैसी नहीं चांदनी जैसी दिखोगी बहुत अच्छी लग रही है ना साड़ी अच्छी है अनो पहली पर मलेशी आई है ना उसे कहीं बहार घुमाने ले जाओ आंटी मुझे आपके साथ जाने के लिए मेरे साथ चलने के लिए तुम्हें रेकमेंडेशन की ज़रूरत है तुम्हें कहा ले जाना है कब ले जाना है मैं अच्छे तरह जानता हूँ ओके बाइटा जेखकर भी अंजान बनकर चलिया है पहचाना नहीं पहचान लिया इसलिए तुम्हें पहचान रहा हूँ पहचान जोक मारा है बाई बाई आपका सिक्सेंस सही था मेरा मोटा बाई चोर निकला रुपए चुरा कर भाग गया मार खाका के सूच गया है वो सारा दुख भूलने के लिए ही में दो पैग मारने चला आया मैंने पूचा तुम यहां क्यों आये हो तुम जानते हो नहीं जानता हूँ जानता है बिलकुल पागल आदमी हो यार तुम पब में कोई क्यों आता है पेग मारने के लिए तुम यह मत पी ना बरदाश्ट नहीं कर पाओगे अब है जो किसी से नहीं जड़ता हूँ जो कहता हूँ सुनना चाहिए तो जोर से बोलना चाहिए था ना भाई जाके उस कोने में बैठो जोर से बोलने को कहा था तो बहरा बना कर रख दिया मुझे किस कोने में बाई हलो हमें आपने बॉस को डून रही हो कहा है वह अधर पर है अभी उसके पास मत जाना बहुत ही बैट मूद में है आफिस के बाद तो बिल्कुल मत करना परसनल बात कर सकती हो कि अधर पर अधर पर अधर देंशन में हो अधर अधर कर दो कि अधर अधर पर पोस्त आई लव यू पोलने आई होने अधर अधर कहने के लिए फिर्मट चाहिए हिम्मत मतलब बताता हूं एक पैग मारो आजाएगी यह पीने से हिम्मत आजाएगी तब से पहले तो डर भाग जाएगा उसके बाद तुम्हारे अंदर अंदर अज्जानी ताकत आजाएगी कम ओन सब्सक्राइब आज़ लगता है पाद में यह समाल लेगी तुमको इंग पैक पीने से हिम्मत नहीं आएगी इसको भी पंटापट पीलो अब आज प्लेवाग अज़एगे पोल दो क्या बोलू? आई लव यू मुझे आई लव यू कहते हो यह मैंने तुम से नहीं कहा था तुम बूल गई थी वो बता रहा था मैं क्या बूल गई? मैं नहीं बताओंगा उसी से पुछलो लाग इच्छे ये कान भी कहा अनो तुम यहां क्यो आई हो? मुझे कुछ कहना है मुझे कुछ कहना है अरे मुझे कुछ कहना था तो घर पर कहा रहा हो morals यह क्या कर रही हो ये क्या ना ड़क होगे देखा प्यार करना आसान है प्यार का इजहार करना बहुत मुश्किल समझ गई और उस प्यार को आखिर तक जिन्दा रखना उससे भी मुश्किल वैसे कहा गया तुम्हारा बॉस सुभ से तुम्हारे साथ ही रहता है ना मौका मिलते हैं दिल की बात बताना अच्छो उसका अपना कहने वाला कोई नहीं है सिवाए हमारे तुम दोनों की शादी हो जाए और बाल बच्चों की साथ खुशी से रहते हुए देखने को मन कर रहा है मेरी माँ कैसी थी मैं नहीं जानती पर आपको देखने के बात लगता है आउंटी वो आप जैसी रही होंगी अनु वो फ्लाइट का टाइम हो रहा है कम लेट्स गो मेरी पत्नी को रिसीव करना जितना पसंद है उतना ही मुश्किले सी आफ करना जब भी तूर पे जाता हूं मुझसे चार-पांच बार फ्लाइट मिस करवा दिया कम-कम-कम लेट हो रहा है आओ बेटे आओ बेटे हाँ हाँ हालो अनु मैं तेरी बच्पन के सहली स्नेहा वाट बिजी है तू तेरे बॉस के साथ क्या तेरी शादी फिक्स हो गई वाट शादी से पहले ही मलेशिया में हनीमून हाँ अब बस भी करेगी मैंने बस इतना कहा कि जिंदगी पहली बार हो बैंचोई किया और तू शुरू हो गई जीके के साथ तेरी जिन्दगी कितने खुबसूरत होने वाली है उसने शादी से पहले सेंपल दिखा दिया इस गोपाल कृष्ण उर्फ जीके को फुल चड़ाना छोड़ो उस गौरव खन्न उर्फ जीके को आई लव अरुट अरुट जीके कर अरुट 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 वोल जाए तो ठीक है तो मैं तेरे दिल के बात बता दूगी जान ले लूगी नहीं बोल दूगी लड़की को लेकर फिल्म देखने के लिए और कलब में जाने के लिए पैसे मुझे देने के लिए नहीं है सर इज़त की तो मैं सर इसका यह तो घ्रत बात है सर इसे आप क्यों मार रहे हैं आपको इससे क्या मतलब एक कॉले स्टुड़न को इस तरह खु इन्होंने लाइसेंस पर दिया लाइसेंस नहीं है तो चालान भरवाईए मुबाइल कोट ले जाएए ऐसा न करके विस सड़क पे इस तरह मारेंगे बुलिए सौरी बोलिए अपनी पूरी सर्विस में मैंने अपने सीनियर्स को सौरी नहीं बोला तो इसको क्या आपको जो फाइल्स देनी है वो मेरी सेकरेटरी अनु के पास है वो अपी तक ऑफिस आये नहीं है शी मस्ट बी ऑन दे वे ओके इसाल राइट नो प्राइल्स पांच मिनिट कीजिए अनु फ्लैट में नहीं है सर फोन भी नॉट रिचेबल है बुरा मत मानियागा जीके आ आपक पर देते तो कुछ हो सकता था ना उस तू लेट आइं सॉरी ए रेवती वाट अधेल यू दूइंग तुम लोगों पर भरोसा करने से जाओ मेरी शकल देख रहे हैं अलो हम एक वाट पार यह थे जाओ आपि मांगो पार एक अरे कोई जीका कंश्रक्शन कंपनी की सेकेटरी है काम का छोड़ के धरने पर बैठी है का अगर देख आज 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 आज़ए मापपी, मागो, मापपी, मागो, मापपी, मागो, मापी, मागो, सॉरी सय। जरा भी अकल है तूम्हें? ऐखीस टाइम में ये सब कैया है मेरी ऐखीस टाइम को यैसे बेकार कामूक ले इस्तमाल करोगी तुम इस कंपनी की मलिक हो जो अपनी मर्जी से आजाया करोगी, आफटर राल एक सेकरेटरी हो, अपनी लिमिट्स में रहना सिखो तुम अनुराधा बनकर कोई भी सोचल सर्विस करो तुमारी मर्जी, GK की सेकरेटरी बनकर तुमारी सर्विस इस कंपनी के लिए होनी चाहिए कल अगर कुछ ऐसा वाँ तो जीकी की सेकेडर ने ऐसा किया जीकी की सेकेडर ने वैसा किया कहेंगे लेकिन किसी अनुराधा को कोई नहीं प honor अनुष गोड़ विल का सही सही इस्तेमाल करो और उसका घलत funky तो नौकरी से निकाल दूगा जेके के साथ तेरे जिन्दगी कितने खुबसूरत होने वाली है उसने शादी से पहली सेम्पल दिखा दिया तुम इस कंपनी की मालिक हो जो अपनी मर्जी से आजाय करोगी आफ्टर रॉल एक सेक्रेटरी हो अपनी लिमिक्स में रहना सिखो तेरे बॉस का नहीं नहीं तेरे लवर तो नौकरी से निकाल दूगा यह क्या है मेरा इस्तिफा यह कड़ सेल्फ रिस्पेक्ट दोनों में ज्यादा फर्क नहीं है बॉस ने गुस्से में दो बाते कह दी है सोचके भूल जाना चाहिए लेकिन सेल्फ रिस्पेक्ट जैसे पर अभीमान होना चाहिए जिस जगे पर सेल्फ रिस्पेक्ट महीं है वहां में नौकरी नहीं करने जो कौन देगा तुमें इतनी सेलरी स्टेटर्स और रिस्पेक्ट यह सब मुझे यूई नहीं दिया मेरी अकलमंदी को इस्तमाल किया है इसलिए दिया है मेरी तरह मेहनत करने वाली सेक्रेटरी आपको मिलना बहुत मुश्किल है पर मेरे लिए तो कोई भी बॉस आपसे बहतर होगा सॉरी अनू सब के सामने मैंने तुम्हें डाटा मुझे माफ कर दो नौकरे मत छोड़ो तुम जाओगी तो मुझे कंपनी बंद करने पड़ेगी ऐसा सब कहके तुम्हारा हाथ पकड़ के बिंटी करूँ नेवर जोश में आके फैसला तुम ने किया है तो बाद में पच्टाने वाले भी तुम ही होगी गुस्से में सब के सामने मुझे डाटा इसके लिए अब बाद में पच्टाएंगे मेरी जिस सोशल सर्विस की वज़े से प्रभावित होकर मुझे नौकरी दी थी वही आज आज आ तुम दोनों हमेशा के लिए भूल जाएंगे नहीं तो अपने सेक्रेटरी की पोस्ट को फूल जाओ मेरा फैसला अटल है एक महिने में आप ही सौरी बोलकर मुझे जाने से रोकेंगे ये चैलेंज है देखते हैं गांधी साब नहीं सेक्रेटरी के लिए पेपर में आड़ दे दीजिए पिछली जनवरी में तुने कहा था कि नवग्रा मेरे पक्ष में तब उस जीके के एंट्री हो गई मेरे कॉंट्राक्ट सब उसके पक्ष में चले गए वो तो शुक्र ने आपकी परिश्चा ली जजमान तूने कहाए एपरिल तक सबर कीजिए ग्राहों की अनुग्रा से उ तो मैं बेस्का बनूंगा आप परिश्चा देते जाएए जीके पास होता जाएगा आप आस होते जाएंगे जजमान बात तो तुने बिलकुल सच कही थी वो क्या है जजमान यही कि छूट बोलने से आखे चले जाएंगी जहां आज सच मुच तरी आखे चले जाएंगे ज इसका नारी बल तो उसका दफतर में ही है समझ लीजिया आप भी उसकी तरह एक सुंदर कन्या को सेक्रेटरी बनाए तो फट से आपकी तक्दीर की सिधारे चमाक उठेंगे कुंडली की आउलाद अपने आपका बचाने के लिए मेरे सौतल नानी की सलाह देते हो अकल नहीं है तुम्हे जिजाजी जिके ने पेपर में एड़ दिया है कि उसे नई सेक्रेटरी चाहिए देख लिया अगर मैंने जूर बोला होता तो मेरी आखे चली गई होती आपका जजबान ले आखे मत फोर इए ओके जान ले लेता हूं जान जागी तो आखे किस काम की इसलिए तौर रहा हां हाहा हा हा कुल मेरी तरफ देखो मेरी आखो मेरे आखे डाल कर देख लो फिर जानी लेगा आखरी बार देख लो मेरी आखों को तुम सब मिलकर फोड़ना चाहते थे ना भगवान का खेल देखा भवी से जाने के लिए तुम्हारी हाथों में रेख रहे हैं तो हैं नहीं सब्सक्राइब भीज रहे हैं अपने बॉस को अच्छे मोड में देखकर जल्दबाजी में इस्तिफ़ा दे दिया मेरे इस्तिफ़े को फार दीजी कह देना हर्गिस नहीं कहूंगी मैंने कोई गल्ती नहीं की अगर कह दिया तो वह सोचिंगे मैंने गल्ती मान ली तेरा बॉस तुझे बहुत पसंद करता ह इसलिए तेरे रिजाइन करने के बाद भी कंपनी बाई लॉब वगयरा वगयरा कहकर तुझे एक महने तक आफिस में रहने के लिए कहा ऐसा नहीं है कि तेरे रिजाइन करने के बाद उसे नई सेक्रेटरी में ही मिलेगी मेरी जगे पर जो भी आएगी उनके हेडवेट की वज़े से दो दिन भी काम नहीं कर पाएगी, तू नहीं जानती उनके बारे में, हम भला करेंगे तो भूल जाएंगे, लिकिन गल्ती की तो जिन्दगी पर याद रखे टोकते रहेंगे, that is my boss GK, G यानि गर्मन के यानि खड़ूस, बाइ! वाह, क्या कटिंग है, गांधी साब, आप मेरे लिगल एडवाइजर होके कितने साल हो गए हैं? पूरे तीन साल हो गए हैं, सर, सुनील, हाँ, तो कितनी साल के उम्र से मेरे साथ है? जब आप चड़ी पेंगे घुमते थे, तब मैं वो भी नी पेंदा था तब से, क्यों? कुछ नहीं, मुझ मैं अक मन, कयाने कड़ू सम। आपके बारे में ऐसा किस ने क्या、 मैं आभी उसका मुँँ तोड़ देता हूँ। अरेव जोश में मताओ। है banco कड़ी क्या ज्यादा है ? कटिंग लेकिन आपको ऐसा किस ने कहा सर किसे फ्रेंड ने कहा है आपको ऐसी कटिंग देने वाला फ्रेंड को नो जिसे मैं नहीं जानता अनू अनू जरा इधर आना मुझे फॉरण एक्स्प्रेस से रियलिस्टेट के कटिंग चाहिए एक और कटिंग क्रॉनिकल का विलाना यस सर एक और कटिंग उसी दिन के टाइम्स का भी एक कटिंग ले आना तुम फॉरण जाकर ये सब कटिंग लाकर मेरे टेबल पर रख देना हुह हु हाई। तुम ये नौकरी क्यों चोड़ रही हो वो ये नागर जुन सागर जानता है क्यों चोड रहा हो जीके को सेक messenger को उगली करने की आदत है X2 आंज़को तुम्हें किया उसने तुम्हें बाहर किया दया करके आप जाएंगी मुझे तुम्हारी कमपनी पसंद रहे इसलिए तुम्हा के मेरी कमपनी जोइन करोगी तो I'll be very much happy जी के तुम्हें फ्लेट देता है तुम्हें स्टार होटल दूगा जी के तुम्हें गाड़ी देता है मैं तुम्हें साहरा फ्लाइट दूगा जी के चलेगा तो मैं दौड़ूगा जी के हसेगा तो मैं रोधूँगा जी के टेबल पर से कूदेगा तो मैं जचात से नीचे खूदूगा वो कामकर तुम्हें का हम खुश यह कप आया हलो अनु क्या कर रही हो आपने जो पेपर कटिंग्स मांगी थी वो कच कर रही है उनके साथ अपना नोस कटिंग भी कर ले ना कुछ ज्यादा ये बड़ा हो गया आउसिस मोंबी के analogy पंडली को भी साथ में लाने को कहा था मैंने मना किया था ते कहा कि कघे के साथ आऊंगा अच्छा है बेशकर साथ के ये हाँ wire even तुमोंब्ए इंट्रेश्ड-ध साथ है इंढ़ा करें कि तो अगर तक कहांगा है शिंगार देखते रहें में कैसे फसाती हूं कंपनी इंडिया की नमबा वन कंस्रक्शन कंपनी होनी चाहिए उसके लिए कोई भी रिस्क लेने को मैं तैयार हूं दे आए नाइट काम करने के लिए आप लोग भी तैयार रहना सुपह सारे आकड़े दे दूंगा आप लोग पेपर वक शुरू कीजिए गेट गॉइंग कॉइंग सारे डीटेल्स कंप्यूटर में देख लेना ओके सार गुड मॉर्निंग सार गुड मॉर्निंग आज क्या प्रोग्राम है नहीं सेक्रेटर के लिए पेपर में एड़ दिया था ना सार वह आये हैं मैं नहीं जाओंगे ऐसा नहीं कहोगी ना वन बावन सबको अंदर भेजो अब भी नहीं कहेंगे कि मच्चा ओनू ओके सर हलो सर हलो सर हलो हलो अब समझ में आया कि तुम्हें अपने आप पर इतना गुरूर क्यों है जिन्देगे में कुछ हासिल करने के अमबिशन रखने वाले और तुम्हारी तरह अच्छी क्वालिटी वाले कम है मेरी जैसे तो आपको पसंद नहीं न मुझ जैसे सेक्रेटरी आपको नहीं मिलेगी सर सर देर से ही सही एक और कंडिडेट आई है बुलाओ एज क्या है 81 तो नहीं जस्त्री वर्स 18 तो फिर भेज दीजे ठीक है सर Cların अब जस्त्री निष्ठी में पड़े थे में पड़े थे, मैं भी वही से पड़ी हूँ sir, आपकी बहुत आरीफ सुनी थी, तब से मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ Really? Interesting. आपने construction company स्टार्ट की थी 2005, April 30th को, आपको 2006 में Best Industrialist Award मिला था sir, आपका first interview Time Magazine के 2006 January issue में आया था, cover page पर आपका जो फोटो आया था, वो आप भी मेरे पास है sir, अब तद 22 contracts टेक अप किये है, 16 complete है, 6 under construction है, acting में अभी शेख बच्चन, ट्रिकित में महिंदर सिंग धोनी, मुझे ये जॉब मिले या ना मिले, कोई बात नहीं, आपके साथ 5 मिनिट बात कर सकती हूँ, यही सोच कर इस interview के लिए आई हूँ शृती, तुम्हें इस post के लिए select ना करने के मेरे पास कोई वज़ा नहीं है, फिर भी, social service पर तुम्हारा क्या opinion है, हम socially तो रह सकते हैं, लेकिन service बगेरा time-based है, क्या जवाब है, मेरा opinion भी यही है, अनू, apartment letter ready करो, Thank you sir, thank you so much, you join immediately, okay? Boss पर Shruti को जितना अभिमान है, उतना ही होना चाहिए और secretary को, तो उसे समझने का दिल भी होना चाहिए boss के पास, क्या का, come again? आपका दिल बहुत बढ़ा है, इसलिए समझ सकते हैं, यही कह रही थी, you are right, take care of this, है, okay sir, Shruti बड़ी आई Shruti, बाद बाद पर अभी Shruti ही है, उल्लू जैसी शकला और कपड़ों में कंजूसी, लूम्री दिखती है लूम्री, कहती है बॉस पर उसे अभी मान है, उसे देखकर मुझे सिख निकले कहते हैं, लेती हूँ उसकी खबर, क्यों दीदी, रुक क्यों गई, तुम, तुम यहाँ कब आई, जब तुम करची से उपमा को, और गालियों से मुझे बून रही थी ना, तब आई दीदी, दीदी कैसी दीदी, कैसा रिष्टा, तू कौन, मैं कौन, ऐसे बेकार में रिष्टे जोड़ने वालों से, मुझे अपरत है, मुझे तो बहुत पसंद है, देखते ही हर किसी को फारण अपना बना लेती हूँ मैं, अच्छा होगा बहर जाके आने जाने वाले सबको अपना बना ले, तुम ही यहाँ किसने बुलाया, बस ने, आज से मुझे तुमारे साथ साथ सब शेय करने के लिए कहा उन मैं नहीं दूगी, देखो दीदी, बच्चो की तरह मत करो, तुम मुझे पसंद करती हूँ या नहीं, चाहत दिन सबर कर लो बस, बाद में चली जाओगी, तुम चली जाओगी बाद में ये न कर पाई, तो मुझे इसे ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, मेरा टाइम वेस्ट होगा, ओके सर, बस कॉर्परेशन का पर्मिशन लेटर डिक्टेट करेंगे, लिख लेना, अनू, दू कॉफी ले आना, तुम अगर बाद में ये न कर पाई, तो मुझे इसे ट निए पोस्त निए जाएगी, क्यों, सेक्रेटर की पोस्त छोड़ का ड्राइवर की पोस्त Okay sir Haan Shruti, take this later down Yes sir To the municipal commissioner of Nagpur Dear sir, this is in reference to the notice sent by you dated 12 September 2007 GK constructions have already submitted What is this? Boss Haan Boss ही है, इतने seriously गला फड़के लेटर डिक्टेट कर रहे हैं और तुम हो कि उनके ड्रॉइंग करके नेल पॉलिश करती हुई, टाइन पास कर रही हो लेटर क्यों नहीं लिखा Boss इतना फास्ट बोलते हैं लिखना मुश्किल है तो क्या, वो सब बिना लेके दिमाग में स्टो कर लोगी? नहीं, इस वोइस रेकॉरडर में स्टोर किया है इसमें उन्होंने जो बोला है वैसे ही रेकॉर्ड हो गया है इसे कंप्यूटर के साथ कनेक करने से ऐसे ही प्रिंट हो जाएगा दीदी, बोस ऐसे क्यों हस रहे है देखो शूटी, तुम्हार पाद ऐसे बहुत से लेटिस टेक्नीस है जो अन्नु के पास नहीं है यही मतलब है क्यों दीदी, मुझे मारना चाहती हो नहीं, वो तुम खराटे ले रही थी ना हमरे नाम पैंडू है, जुम्री तलाइया हम नीचे के फ्लेट पे रहता हूं अच्छा हमको बुखार खासी, अस्थमा, बीपी, शुगर सब कुछ है अच्छा हाँ इन सब के होते हुए हाट अटेक भी हुआ तो फट से मर जाओंगा हाँ, ठीक है अर्सना, हम यहां तुमरी मंजूरी लेकर मरने नहीं आया हूं तो? आधी रात को भी टीवी साउंड इतना ऊचा रखके है, हम सब को मत मारो बोल के मरने के लिए आया हूं यहां पर हाँ, बोल दिया ना, अब जाके मरो हम देखने में कम जोर रखता हूं इसलिए ऐसी बाते मा करो, अगर हमका गुछसा आ गया न तो सुभे से शाम तक नापो तो भी चार फुटका नहीं होगा, धिंग्या कही का, हमारा दर्वाजा खट-कटा के हम पर इचला रहा है हाँ? चुरूती, बस करो, सौरी भाईसा, यह हुई ना बात, लड़की हो तो ऐसी होनी चाहिए, तुमारी जैसी लड़ाकू नहीं, मुझे लड़ाकू कहता है, अपनी शेकल देखिया इने बात, शुटी बच्ची है, गलती हो गई, छोड़ी ना भाईसा, यह हुई ना बात, लड़ार लोगों के सामने खड़ा करके तेरे पास बुद्धी है, अकल है या नहीं है, ऐसा पूछूँगा, यह हुई ना बात, लड़की हो तो ऐसी, नहीं होनी चाहिए, मैं चलता हूँ, हाँ, यह क्या दीदी, हम पर चला रहा था, तब तो तुम चुप थी, बस के खि कर दिया, क्या बात है, लव हाँ, बीदी, लव है तो मुझे बोल दो, सेफ रहोगी, नहीं तो मैं ही ट्राइ कर लूँगी, एक दूँगी, मैं सिनियर हो तुम जुनियर हो, लेकिन हम दोनों है बॉस के बेरी नियर, वोट, सी माइडिया, बॉस से प्यार करने में कोई गल होगा, अब सोजाओ, कल धूप और राज बारिज का बाहाना कर रहे हो, when are you going to finish it? बहुत जल सर, वीदी, लाप्टॉप यहाँ है, मैं चांती हूँ, इस तरह आखे फार फार के देखने के बजाए, अपनी मन की बात बोल दो ना, काम करते वक्त बेकार की बाते मत करो, लूप पकड़ो, पकड़ो, सर, आपको डिक्टेट, हाँ, चलो बहले अंदर बैठो, अनू, जिन्दगी में एक बार पीछे रहोगी, तो हमेशा के लिए पीछे रह जाओगी, आओ, हुम् कहों गए होंगी, वीधी, क्या ढूण रही हो, बॉस आये की नहीं, छोड़ो छोड़ो, तुम्ही मेरी वज़े से टेंशन है, पर बॉस पर इटेंशन नहीं है, अज बॉस के साथ कार में बैठ के, बहुत एंजॉय किया मैंने, इतना तुमने क्या एंजॉय किया, अब मैं क्या बताओं, और कहां से शुरू करूँ, कार का स्पीद 90, मेरा बॉडी तेंपरेचर 91, कार का स्पीद 100, मेरा बॉडी तेंपरेचर 101, कार का स्पीद 120, मेरा में ट्रॉपिट, खर्मोमेटर फट जाएगा, अलग-अलग टर्निंग में, अलग-अलग तच्रिंग, वैसे तक पर तो स्पीड ब्रेकर है, लेकिन बॉस की स्पीड का, कोई ब्रेक नहीं है दीदी शुरुती, सर् Come to my room right away Yes sir देखा दीदी, शायद सफरगर की जी नहीं भरा, रूम में बुलाया है तुमारा टेंशन, एक्स टेंशन हो गया तुमारा टेंशन, इस फाइल को डिस्पैस सेक्शन में भीज़ देना Okay sir Sorry sir Sir तेरी sir तेरे कर रहा हूँ Sir अरे ने, क्या कर दे है कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा मैं कर रहा हूँ दुख रहा है sir आ भी नहीं दुखेगा श्रुती क्या हो कुछ नहीं बेभी अ श्रुती अ श्रुती क्या हो श्रुती सर आप मेरे घर में आये सर बैठिये देखो भाई मुझे तुमारी बेटी चाहिए सर खवराओ मत बीस साल से तुम मेरे नीचे काम करते हो मेरे बार में तुम नहीं जानते मुझे तुम्हारी बेटी चाहिए जिसने MBA किया हुआ है बहुत बढ़िया नोकरी दूंगा मंझूर है लेकिन हमारे ओफिस में कोई वेकंसी नहीं है सर जीके के ओफिस में काम करके उसके बिजनेस काम तवाम कर देगी सर, मैं आपके पास जितनी वफादारी के साथ काम करता हूँ मैं चाहता हूँ कि मेरी बेटी भी किसी के पास उतनी ही वफादारी के साथ काम करे दोखे बाजी हमारे खुम्मिन नहीं है सर राम प्रकाश, तुम मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते आपके लिए तो मैं अपनी चाहनी दे सकता हूं सर लेकिन किसी के साथ तक आबाजी नहीं कर सकता ठीक है फिर से एक बार सोच लेला आपका नाम राम परकाई है जी हाँ आपके नाम आरेस वारंट है लेकिन क्यों है सार के कंपणी में दस लाग का गोटा लखिया है ऐसी हमें कपले मिली है मेरी डैडी को जानमुच का केस में फसाया है उन्हें आप ही को छुडाना होगा प्लीज सर जीके को बरबाद करने के लिए मेरे हाथ लगा आखरी हत्यार सिर्फ तुम हो जीके के पास एरपोर्ट के टंडर की जो फाइल है वो मेरे हाथ मेला कर दोगी तो तुवारे डैड मेरे को फड़ तुम हो भना सुझाई का ऐस अच्छा बॉस aच्छा बॉस नहीं अरे बॉस नहीं तो तुम या क्या कर रही हो आफ्टरॉल तुम्हें एक ड्राइवर हो, मुझ से सवाल करोगे, मुझ तोड़ दूगी शृती, ये क्या बोल रही हो इन्हें सिर्फ ड्राइवर मत समझो ये बॉस के लिए भाई की तरह है, इनसे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए तुमने इसे चूट दी है, इसलिए अपनी ओकार भूल गया है दो दिन में तुम्हारी नौकी चली जाएगी उसके बाद किसे कहां रखना है, वो मुझे देखना है इसलिए ऐसा कहा तुम बुरा मत मानना सुनील, वो किसी टेंशन में ही इसलिए सा कहा नहीं, मैं बुरा नहीं मान रहा हूँ वैसे ये सब तुम्हारी वज़ा से हुआ तुम जा रही हो, इसी वज़ा से तो यह आई है भईया कि पस तुम जैसी शरीफ लड़की को होना चाहिए ऐसी बत्तमीज को नहीं तुमने जलबाजी करके स्थिफा दे दिया तुम्हें थोड़ा सब्र करना चाहिए था पाइल देकर आ गई ना ओ, वेरी गुड मैं जानता हूँ कि तुम्हें बहुत अच्छी लड़की हो जैसा मैंने काव ऐसा ही किया ला फाइल लाओ, लाओ ना पहले मेरी डाड़ी को छुडाओ तुम्हारे डाड़ी केस से बरी नहीं हो सकते तुम्हें उस जीके के पास रहना ही होगा जब-जब मैं कहूंगा तुम्हें जीके पे वार पे वार करके उसे खत्म करना है अगर तुम्हें ये टेंडर फाइल चाहिए तो मेरी डाडी को छुडाना होगा, तुम समझता मेरी डाडी को छुडाए बिना, मैं जीकी को धोखा देती रहूंगी, मेरी जान भी जाय परहसा नहीं होगा उसके साथ चाय कुछ भी करो, लेकिन वो फाइल लेकर आओ, जीजा जी भागो, पकड़ो, दोनों को पकड़ो, शरूरत पड़े तो दोनों को खत्म कर दो, लेकिन वो फाइल टेंडर के आफिस तक पहुंचने नहीं चाहिए, अरी यह क्या, एक भी फोन नहीं लग रहा है, बॉस कहा है, अनु कहा है, और हमाई फाइल कहा है, सबने टेंडर भर दिये, अब सिर्फ आधा घंटा ही बचा है, पाच बज़े के पहले भरेंगे तो ही चांस मिलेगा, वरना सब बेकार है आधा है आप इस तरह टेंस क्या हो रहा है सर जबकि आपने टेंडर भी नहीं भरा कभी टेंडर भरा तो कितना टेंस हो जाँगो उसकी प्रेटिस कराऊ तुम अपना काम करो कर आपने बाँछार को अपनेश बंगर जाती तरह रह रहा हुगो जाँछैस जाँछार करेंस कुछिते तरे वे टेंस क्योंगे बहला की आफ़ली नेओस Kung Δst को हो भरा है क्योंटर चाहला कि तरह तो रबस वाने हो गलतव स्वाबनेडर पाट करेंस कुम नोर कर दो दो आसे इन्हां कि आप लिए लोगंग। लदी जन्लमन अजलमनेट इस पर शुदूल एंड ट्लकातिां हम के अजनला है कर दो जो कहा ड्यूंड दो प्रॉला को लिए प्रॉलाब क है अजस्यां कर दो है वहीं गॉट इट सर हमें मिल गया है सर गॉड इट सर बहुत ही टेंचन हो रहा था सर तुम बे वजय टेंचन ले रहे थे इस नाकर जूंचाकर को तो पहले ही परता था कि ये कॉंटेक नहीं को मिलेगा ये सब वह कैसे सब्सक्राइब करते हैं सर आपका सबसे बड़ा सपना साकार हो रहा है सर शुटी टेंडर अपिस चलो देदे लेगे टेंडर अपिस चलो कॉंग्रिचुलेशन्स सर ऐसार के असली मर्द हो तो हैंड टो हैंड फेस टू फेस मुझसे मुकाबला करो इस तरह ना मर्दों की तरह काम किया तो खाल उदेड़ दूँगा शुरुती को ब्लैक मेल करके कॉंट्रेक्ट हरपना चाहता था चल कमीने याद रखना मैं तुझे नहीं छोड़ूगा मैं तेरा खाट में कर दूँगा मैं तुझे छोड़ूगा याद रखना चीके सर यह क्या है अनु के पी एफ सालरी स्टेट्मेंट और सेटल्मेंट पेपर्स हैं आज उसका ओफिस में लास्ट वर्किंग डे है उसने जाने का फैसला कर लिया आपने उसे सब के सामने डाटा इसलिए रिजाइन कर दिया आप शायद उसे रोखेंगे तो नहीं जाएगी सॉरी सार इन पेपर्स पर आपके और अनु के सिगनेचिस चाहिए उसे बेज़ा ओके सार दीदी बहुस आपको बुला रहे हैं वो अगर आपको रुकने को कहे तो रुक जाना प्लीज अगर नहीं कहा तो तो तुम ही कह दो कि रुक जाऊंगी दो लोगों के बीट जो एगो है वो छोटे दर्वाजे की तरह है दूसरी तरफ पहुचते के लिए सर चुकाना ही पड़ता है प्लीज दीदी जॉब छोड़के नहीं जारी हो इस गुड़नी उसके साथ वापस आना दीदी तुम्हें मेरी कसम अनु आज ओफिस में तुम्हारा लास वकिंग डे है मुझे याद नहीं था बस यूणी जोश में आकर इस्तिफा दिया होगा और गुस्सा उतरते इस्तिफा वापस लोगी यही सोचा था यहां शुरुती को एपॉइंट किया है तो तुम्हारी जगह पर नहीं तुम्हा जाना मुझे अच्छा नहीं लग रहा तुम्हें अच्छा लग रहा है कि नहीं मैंने जानता है तुम पहले यहां साइन करो उसके बाद ही मैं करूंगा अनू, तुम चली जाओगी तुम्हें एक अच्छी सेक्रेटरी कोई नहीं, हमेशा मेरा भला चाहने वाली एक अच्छी दोस्त को भी खोदूँगा इस दस्तकत से नौकरी का रिष्टा भले तूट सकता है, लेकिन तुम्हारे साथ जो दोस्ती है वो कभी नहीं तूटेगी जया है! आनो, क्याओवा? आनो! आनो! वहाओव छूर के चाना वी जाती अनू तुम इतनी जजबाती क्यों हो रही हो मैं भी तो यहीं चाहता हूं यह जॉब तुम्हारा ही है कहीं नहीं जाएगा अनू अनू इस तरह एमोशनल हो जाओगी तो कैसे तुम इस कदर जजबातियां में नहीं जानता था बहुत हिम्मत वाली समझ रहा था एक छोटी बच्ची के तरह हो रही हो कमान ठेक इज़ी कमान अनू थे कि देख खूले खूले इस ओफिस से ही नहीं जिंदगी पर आप से दूर है कर भी मैं नहीं चीज़ सकूंगे बच्पन से एक अनाथ होते हुए जो तकलीफ है मैंने सही उसके लिए भगवान का थिया वर्तान है आपके हाथ हो मेरी मांग भरे और मैं जिंदगी भर आपका साथ मिभाती चलू यही मेरी खुएश है आप एक बार मेरा हाथ थाम लेंगे तो मैं आखरी दम तक आखे सिवा करूंगा भर आप एक बार मेरा सका अवे लिएे जिए लिएटा है मेरी पत्नी संजना मलेशय में जो सुमित्रा जी और विश्वनाज जी हैं उनकी बेटी हमने एक दूसरे से प्यार करके शादी की पहली बार जब मैंने संजना को देखा तो सोचा कि शादी सिर्फ इसी से करूगा igenceुम कर करया है ऊपए चार देनों से देख रही हूं मेरा पीछा क्यों कर गयों मैं तुम्मारा पीछा नहीं कर रहा हूं प्यार कर रहा हूं मैं ठांक्स बनकी तुमारे साथ पारक में घुमूंगी पप चलूंगी critics एश करना होगा जरूरत नहीं बस शादी कर लो काफी है मैं बिजनेस करता हूँ पैसे बहुत कमा लिया है लाइट में सब कुछ है वो सब शेयर करने के लिए मेरे साथ तुम जैसे खुब्सूरत लड़की हो तो सोचा मज़ा आएगा अच्छे तरह सोच लो तुम्हारे पेरेंट जो भी लड़का ढ पीछा करता ही रहोंगा ओके बाई संज्दा ने जब तक येस नहीं कहा मैं पीछा करता ही रहा मैं शादी के बारे में सोच नहीं सकती बढ़ाई खतम होने में दो साल बागी है मैं तब तक प्यार करते रहने में तुम्हें कोई प्रॉब्लम है और इस तरह भगवान के सामने हमारा प्यार शादी में तब देल हो गया एई मेरे सारे कपड़े चुपाओगे तो क्या सुचा मैं कुछ भी नहीं पहन पाऊंगी मेरी शर्ट क्यों पहन रही हो मुझे ये पहन लो ना मेरी शर्ट दो एई नहीं का लोगाओगे नहीं तुमसे प्यार के रही हूँ बोलो कल क्या है कल डिसेंबर ट्वैंटी सेवन्थ मंडे नहीं तुम्हारी जिन्दगी का एक इंपॉर्टन दे बताओ क्या है हम दुनों पहली बार मिले थे वो दिन है क्या नो तो जब हमने फर्स किस किया था वो दिन है नहीं तो हमारी शादी की अनिवरसरी है अरे बाबा मुझे छोड़की सिर्फ तुमसे माइने रखने वाला एक इंपॉर्टन दे है वो क्या है तुम्हें छोड़के कोई भी दिन मेरी जिंदगी में इंपॉर्टन दे है संजना आइ लव यू कारव आइ लव यू टो कल तुम्हारा बर्दे है शेह में रहोगे तो काम-काम कहकर तुम सेलेवरेट करने नहीं दोगे इसलिए मैंने हमारे हानिमून वाले रिजॉर्ट में बड़ी हाई इंतिजाम किया है तुम फॉरण यहाँ चले आओ समझ गए? अच्छा तो ये बात है मैं बस अभी आया तुम कहां हो? ओफिस में? कार में हूँ ए तेज मत चलाना मुझे कुछ नहीं होगा, don't worry मेरी बात मानो, राश ड्राइविंग नहीं करना तुम इसी तरह बात करती रहो, मैं तीन गंटे का सफ़र तीन मिनिट में पुरा करूँगा, okay? अगर तुम्हे कुछ हुआ, तुम्हे जी नहीं सकूँगी तुम हस्ती हुई मेरे आखों के सामने रहोगी तो मुझे कुछ नहीं होगा और क्या? अच्छा, सप्राइज सप्राइज संजना, संजना, यह कैसी आवाज है? संजना, लाखों लोगों के साथ साथ, मेरी संजना के भी चान ले ले उस सुनामी ने संजना की यादों को बुलाने के लिए उसके तस्वीरों को भी छुपा दिया था, उसके पैरेंट्स ने संजना भले इस दुनिया से चली गई हो, लेकिन अब भी वो मेरे पास है, मेरे साथ है, मेरे अंदर है. इसलिए मैंने पूरी तरह बिजनेस में कॉंसेंट्रेट करके प्यार अपना अपन अटाच्मेंट सेंटिमेंट जैसे जज़बातों को इस कमरे में दफना कर बंद करते हैं, फिर कभी इसे खोलने के कोशिश मत करना, गो, गो. गो. जो जो झाल कि अब पर आप अब भाइब कर दो दो जो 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 है कि अब बहुत अनुन से हमारे आफिस में रहने के लिए बोल दीजे ना मैंने उसे कहा था लेकिन वो यहां रहना चाहती कि अ रहने कर दो कि मतमें वो जो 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 ऑ है झाल झाल आप कंगुलाल है ना मैं अनु का दोस्त हूँ अनु को प्यार के जरूरत है पिता होने के नाते वो आप तीछे अनु को अनाधाश्रम से बाहर ले आईए और किसी अच्छे लड़के से शादी करवाईए मैं चाहता हूं कि वो शादी करके खूशी से रहे बच्पन से जो परिवार का सुक उसे नहीं मिला वो सुक अब उसे मिलना चाहिए उसके लिए जो भी खर्चा होगा मैं देदूंगा होने वाले दामाद के पैर दोके उसके हाथों में बेटी को सौप के उसकी देखभाल करने की विंति करते हैं पिता वो जिम्मेदारी खुद लेकर मेरी बेटी की देखभाल करने के लिए आप मुझसे कह रहे हैं आप देवता है अब और कुछ मत कहिए मेरे साथ चले देखा कैसा रो रहा है अब और भी इसे दुखी करना अच्छी बात नहीं देखो अब इसकी आँखों में सचाही नज़र आ रही है बच्पन से तुम्हारा एक परिवार हूँ अपनों से तुम्हें प्यार मिले ये सपना तुम्हारे साथ साथ मैंने भी देखा था खैर पच्छी साल पहले इससे भूल हो गई अब उसी भूल को तुम दोराओगी जाओ बेटी अपने पिता के साथ जाओ अनु अनु तुम्हार वहां एप्लिकेशन रखा है फॉरण उसे सब्मेट करतो ओके पेटी अनु तुम्ही ये लड़का पसंद हो तो बोलो फॉरण बात पक्ये कर देता हूं पिता होकर और कोई जिम्मदारी तो नहीं निभाई कम से कम ये मैं शादी नहीं करूंगी पिताजी तुम्हारी देख भाल करूंगा तुम्हारी किसी अच्छे रखे से शादी कराऊंगा ऐसा मैंने किसी देवता से वादा किया है बेटी हम बाप पिते को पिलाकर ये घर और तुम्हारी शादी के लिए पैसे देने वाले भी वही हैं ये बात मैंने ही तुमसे कौन है वो तुम्हारे बॉस जी के साथ तुम्हारी शादी होगी तो वो बहुत खोश होंगे क्या ऐसा उन्हों ने का हाँ बेटी यहां साथ वेस्स में तो बाद में डिस्कास करें जाएए यह आपने बॉस की हैसियस से मुझे दिया है तो नौकरी नहीं है अगर प्यार का तुफ़ा समझ कर दिया है तो प्यार नहीं है मेरे पिताजी से मुझे मिलाने के लिए अगर मेरी शादी होगी तो आपको खुशी होगी कहा आपने आपको मैं अपने दिल में बसा कर कही शादी नहीं कर सकती मुझे भूल जावा नो संजना जो गुजर गई है उसे आप अभी तक नहीं भूले तो मेरा प्यार जो अभी तक जिन्दा है उसे मैं कैसे भूलू मैंने सोचा मेरा प्यार आपको कबूल नहीं लेकिन आपने उसे समझा है मैंने सोचा कभी ना कभी आप बदलेंगे लेकिन आप बदले ही नहीं आप बदलेंगे अनु है तुम पागल हो गई हो तुम्हें कुछ हो जाता तो हो जाता तो आपको क्या मैं आपको जब पसंदी नहीं हूं तो मुझे बचाया क्यूं मेरे साथ कुछ भी हो जाये आपको क्या मैं कैसे भी मरू आपको क्या बोली ना है तुम्हारी जिन्देगी तुम्हारी मर्जी जहां चाहें जाके मर्ज़़ए यह मेरी कंस्ट्रक्शन साइड है अगर यहां तुम्हें को छुआ तो तुम्हारी जान तो जाएगी साथ में मेरे इज़ट भी कि अच्छारी अन्मो को इस तरह आपने क्यों ला दिया कि उसने मुझसे पूछा कि वो मुझे कैसे बोल पाएगी अब जरूर बोल पाएगी कि कि अच्छार थाओी कि अगरी आपने कि यचित है जाएगी यहां जाएगी एपने मुझसेजरान सुष्छावी पाएगिजरान से संते बड़ित। आपसनारी लगवारी हालो कर दो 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 कि यह सब कैसे हो आँगा पता रही जब भी मैं टूर पे जाता था आप समहल कर रहिएगा अपने हेल्थ का ध्यान रखिया कहा करती थी लेकिन उसने अपने हेल्थ के बारे में कभी कुछ नहीं कहा अंकल नहीं ऐसा मत किजी अंकल जब भी देखो अपने बिस्निस अपने अचीब्मेंस अपने सक्सिस अपने फिलोस के बारे में मैं उसे बताता था लेकिन तुम कैसी जो सुमित्रा केकर एक बार भी उससे नहीं पूछा, दिल के दर्द को दिल में छुपाकर वह चले गए, इतने बेरहमी से हम तोनों को छोड़ कर, कैसे चले गए अंकल ये दोनों मा मेठी, ये दोनों बेरहम नहीं है, वो है, सुमित्रा को अपनी जंदकी से बहुत ही प्यार था, आखरी पल में भी मैं नहीं मरूंगी, मेरे एक इच्छा भी बाकी है कहते रहे, तुम्हारी अरणों की, शादी अपने हाथों से करवानी के इच्छा, अधूरा छोड़ गए, पती होने के नात्मे पत्नी की आखरी ख्वाइश क्या मैं पूरा कर सकूंगा बेटा, क् आप मेरे साथ इंडिया चलिये आंका, नहीं बिटा, मैं यही रहूँगा, सुमित्रा की यादों के साथ मैं यही रहूँगा, फिर मुझे संजना को बुलाने के लिए क्यों क्या रहे है, शादी के एक साल बाद ही वो तुम्हें छोड़कर चली गई, वही पर तुम्हारे जिंदगे नहीं रुकनी चाहिए, इसलिए बोल रहा है, और जो प्यार बुला रहा है, इन दोनों के बीच दुखी हो रहे हो, मैं तुम्हें दुखी नहीं देख सकती, मेरी माँ की आखरी ख्याश और मेरी ख्याश एकी है, मेरी खादर मुझे भूल जाओ, प्लीज अनु को तो मैं भी चाहता हूं, लेकिन संचना को मन में बसाकर है पागल हो गया तुम्हें कुछ हो जाता ता तौन अनु को प्यार की जरूरत है अनु से शादी कद लो पती होने के नाते पत्नी की आखनी क्वाइश पूरी नहीं कदले धोगे अनु को तो मैं भी चाहता अनु को तो मैं लेकिन संचना को मन में बसाकर मेरी खातिर मुझे भूल जा तर्म भूल जा तर्म भूल जा तर्म भी जाना है चलो क्यों भाईया है मेरी जिंदे की सिर्फ बिजनेस ही नहीं उसमें अनु भी है मैं जान गया जाने क्यों आप जिन्हें चाहते हो आप से दूर चले जाते हैं आपके साथ ही ये क्यों हो रहा है भाईया क्यों अनु को क्या हुआ वहाँ अन्नू की शादी हो रही है भाईया आपने दिल की बात कहने में बहुत देर कर दी नहीं भाईया अब वहाँ जाकर भी कोई फाइदा नहीं कर दो कर दो इकट पुडर्ण की बात अगर करो जयोज कर तें? इध जो अगर कर के यिक जो वो पम कहत्वें मैंने अहुई अगला हावज high अगर थाप इडिना बाए बाए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है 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 हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ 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 आनो ने अंदर से दर्वाइब कर लिया पतानी क्या कर बेढ़ेगी अनो आनो आनो यह शादी का चोड़ा जी से मैंने कफन समझ कर पहन लिया है उसे देकर खुश होने आए तूटे हुए दिल के लाख और टुकड़ों में अपनी ही तस्वीर को देखकर मुबारक बातेने आये है सौ साल हर लमा मर मर के जीओ यह कहकर मुझे मौत का आश्रवात देने आये है यह डोले के बदले मेरी अर्थी को कंदा देने आये है मैंने जिंदगी में संजना से चितना प्यार किया उतना किसी से नहीं कर सकूँगा सोचा था पर मैं उतना ही प्यार अब तुम से करता हूं जानकर वो तुम्हें बताने के लिए आया हूं प्यार दो इंसानों को ही नहीं दो दिलों को जोड़ता है यह मैं आज जान गया हूं तुम्हारे दिल में मैं हूँ यह जानने के बाद मैंने तुम्हें तूर कर दिया लेकिन मेरे दिल में तुम हो यह जानने के बाद पल भर के लिए भी तेरी किये बिना तुम्हारे पास आगया हूं अनौं तुम मुझे चाहिए मलेशिया में जो सुमितरा अंटी थी उनके आखरी ख्वाइश थे कि हम दोनों की शादी हो जाए उनकी खातिरानों तुम मुझे चाहिए मैं हमेशा अस्ताए रहूँ तुम्हारे प्यार को कबूल करूँ ऐसा मेरी दिल में रहकर मुझसे कहने वाली संजना की खादिर तुम मुझे चाहिए संजना को मुझसे दूर करके मेरी जिन्दगी को बेरुखी करने वाला वो भगवान अब तुम्हारे जरीय फिर से इसमें बाहार ला रहा है उसी भगवान के कसम तुम मुझे चाहिए। तुम्हे मुझे जो प्यार है उस प्यार के खातिर। तुम मुझे चाहिए। अनु, क्या तुम मुझे से शादी करोगी। तुम मुझे चाहिए। इसला में के लिए तुम में चीरे इते। क्या हुआ? कुछ नहीं, कुछ नहीं भैया, आप इसी मंटब में शादी कर लिजे। इस हसी का क्या मतलब है। मतलब मैं समझ गई हूँ। तुम परिशान मतुँ। तु मेरा जीवन है, तु मेरे साथ नाए।